तो है गाई जैम के डेंग में एक बार आपका फिर से स्वागत है और भाईयो आज हम एक फुल सेट अप PC बिल्ड करने वाले हैं 60,000 रूपीज के अंदर अंदर मैंने 60,000 से कम में ही कर दिया है तो भाईयो यहां पर हम बात कर लेते हैं हमारे PC बिल्ड के बारे में तो यह हमने बिट कार्ड पर बेस है क्योंकि यार डेली आप जाओगे आपके तीन से चार हजार पर लग जाएंगे आपको PC बिल्ड मिलजाेगा और काफी शीप रइस मिल जाएगा और मैंने वहीं जाओगे मर्थें देंग होने वाला है तो यहांपे लगाया है यहांपे प्रोस्ट्टर की बात करें तो यह है राइजन 26 हों यहांपे हमने लगाए देख सकते हो तो आपको तेम से होरो और बारा थ्रेड की जरूरी यहांपे पड़े ही की पड़े और भाई यह एक जनरेशन पुराना है पर अभी 20 तो प्रोसेसर की बात करें तो यहां पर आपको राइजन 26 आप देख सकते हो राइजन 26 यहां पर हमने इसके अंदर लगाया है क्योंकि के अंदर आपको देखने हो जाएगा काफी चीप में और काफी कमाल का प्रोसेसर यार मैंने खुद अपने CPU में भी लगवाया है थोड़े दिन पहले CPU बिट कर रहा था विटकार चे तो काफी कमाल का प्रोसेसर है तो यहां पर हमने अधर बोर्ड लगाया है MSI का B450 Pro VDS Max Motherboard और भाई काफी कमाल का Motherboard है इसके अंदर आपको हीट सिंग देखने को मिल जाती है एक छोटी ही जो आपको परफॉर्मेंस में काफी ज़्यदा कमाल की आपको परफॉर्मेंस प्रोवाइड करा देगी और यहाँ पर आपको वी रेम काफी अच्छी मिलती है MSI के Motherboard की तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा और साथ हजार के अंदर आपको यह देखने को मिल जाएगा बिट कार्ड के अंदर तो वाइस रेम की बात करें तो रेम हमने लगाई है यहाँ पर Corsair LPX 32 मेगा हर्ज वाली दो स्टिक्स हमने यहाँ पर लगाई है क्योंकि यह राइजन डूएल चैनल पर काफी ज़्यादा काम करता है तो यहाँ पर हमने दो स्टिक्स लगाई है और दो स्टिक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी राउंड 5600 रुपीज के आसपास बिट काड पर देखने को मिल जाएगी और काफी कमाल की यह रैम है यार इसकी हीट सिंग काफी अच्छी है और भाईयों यहाँ पर हम बात करें तो इसको आप और क्लोग कर सकते हो 3600 मेगा हर्ष तक तो यह भी काफी कमाल की बात है तो हमने यही चूज की है इसके अंदर तो अगर आप इसी बिल्ड कर रहे हो तो बिट कार्ड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने हो मिल जाएगा और हमारी चैनल का नाम लोग एंके टेक तो आपको एक माएउस पेड फ्री मिल जाएगा खेर माऊस पेड के परेसे बज जाएंगे आपके नए गेम्स में 60fps आपको राम से निकाल के देदेगा ये और श्रेमिंग भी अच्छी खाशी करा देगा ये आपको तो अगर आप ये लेना चाहते हो तो कोई भी कंपनी का ले सकते हो इनो 3D का काफी चीप है मिल रहा है तो मैं इनो 3D का यहाँ पे आपको सज्जेस्ट करूँगा और यहाँ पे हम बात करें कि इसके अंदर हम कौन्सी पावर सप्लाई लगाने वाले हैं तो यहाँ पे हमने पावर सप्लाई इसके अंदर लगाई है कोर्ड, Share کی PS450 or Y450 इनफ है स्पीशिवेड के लिए और काफी कमाल की यहां पर ये PSU देखने को मिल जाती है तो इसकी प्राइस भी आपको यहां पर 2500 या 600 रुपे के आज-पास देखने को मिल जाएगी और काफी कमाल की है PSU यहाँ पे देखने को मिल जाती है आपको और यहाँ पे हम बात करते हैं अब कि इसके अंदर हमने SSD कौन छी लगाई है तो SSD हमने लगाई है Kingston की क्योंकि एड डेटा की यार इतनी खास ने आती Kingston की काफी अच्छी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है तो Kingston की SSD हमने यहाँ पे लगाई है और यह हमने 240 GB की लगाई है और यहाँ पे आपको 2300 या 400 के आसपास यह देखने को मिल जाती है बिट काड़ पे और यहां पर हम बात करें कि अब हमने यहां पर पे इस टोरेज कितनी ली है हाड राइव कितनी लगाई है तो यहां पर हमने 1TB की WD की हाड राइव लगाई है जो आपको 3000 रुपे के अंदर देखने को मिल जाती है और इतना स्टोरेज मेरे ख्याल से इनफ है बाकि आप और भणालेन आपने इसाब से देख सकते हो आप तो यहाँ पे यह हमारा हो गया PC बिल्ड और भाई यह आपको 60fps राम से निकाल के देदेगा आपको वीडियो एडिटिंग वीडियो रेंडरिंग और यहाँ पे आपको स्ट्रेमिंग काफी अच्छे से करा देगा यह तो मेरे भाईयो यहाँ पे हमने मोनिटर चूज किया है LG का 22MP68 VQ मोनिटर और भाईयो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक देदूंग आप Amazon से ले सकते हो साडे 7000 से आठ सब्युthird के बीच में यह मिल जाता है कभी कभी प्रायज उट्पर नीचे होती रहती है कंभी कभी से लिस्ट वोगे डीघर के अंदर देखने करता हूं यहाँ पिछह कपार Alison मैं पास से आपको दिखाता हूं प्री सिंक पे और यहां पे आपको वीडियो एडिटिंग का एक्सपिरेंश पी काफी अच्छा देखने को मिल जाता है यहां पे हमने कीबोर्ड चूस किया है कोस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला यहां पे जीके ट्वैल नियोन और भाई काफी कमाल का कीबोर्ड है यह और काफी कमाल की यहां पे आपको यहां पे गेमिंग करवा देगा और काफी अच्छा है टाइपिंग के लिए भी और मेकेनिकल कीबोर्ड है तो काफी कमाल का है अंडर 1700 रुपीज के अंदर आपको यह देखने को मिल जाता है और भाईो यहां पर हम बात करें इस keyboard की तो भाई यह मैं खुद personal यूज करता हूँ और काफी कमाल का keyboard है भाईो यहां पर हमने mouse एकदम अच्छा वाला choose किया है क्योंकि अगर आप gaming करते हो तो यहां पर आपको mouse की काफी ज़्यादा जरूरी होती है अच्छा mouse आपको काफी ज़्यादा अच्छा लेना जरूरी होता है keyboard का इतना नहीं होता पर mouse लेना काफी ज़्यादा अच्छा जरूरी होता है तो यहां पर हमने mouse चूज किया है कोस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला एक्विनोस गामा जो कि आपको 16,000 dpi आप शेट कर सकते हो इसके अंदर जो की काफी अच्छी gaming करा देगा आपको और यहां पर आपको 12 buttons देखने को मिल जाते हैं dedicated sniper button देखने को मिल जाता है तो यहां पर आपको काफी कमाल का experience जब आप game खेलोगे तो आपको मिलने वाला है और यह two thousand के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा और काफी कमाल के आरजी पाई प्षाट आपको कर सकते हो और काफी कमाल की Jennifer सकते हो और यहां पर अगर आपको प्रोड़क्त से सब्हस्क्राइब करना है और वीडियो को लाइक कर और कमेंट में कोई भी सवाल पूछना कोई दिक्कत की बात निये वर्दो कमेंट को तुम्हारा भाई यहां पे बैठा है सवाल के जवाब देने के लिए तो आज की वीडियो में इतना ही बस अगली वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर